Hello everyone, this is Arun और स्वागत करता हूं आपका Import Maths में। तो इस video में हम फंक्शन की डेफिनेशन पढ़ने वाले हैं। लास्ट video में हमने Introduction देखा था फंक्शन क्या होता है। अब उसकी हम डेफिनेशन देखते हैं, एक बार रीड करते हैं, आपको सबको बहुत ही सिंपल लगेगी क्योंकि आप पहले कंसेप्ट सीख चुके हो। उसके बाद हम देखेंगे इसके दो एग्जाम्पल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फंक्शन क्या होता है? ए Relation एफ, कोई Relation एफ आपकी from a set A to set B is said to be a function. कोई Relation एफ आपकी फंक्शन को तब बोलेंगे, उसको फंक्शन तब बोलेंगे if every element of set A has one and only one image in set B. हर एक एलिमेंट सेट ए का एवरी आ रहा है, मतलब कोई भी खाली नहीं छूटना चाहिए। यहाँ पे फर्स्ट कंडीशन अपनी हो गई सेटिस्फाई, ठीक है। Has one and only one, ठीक है, सिर्फ एक ही इमेज होनी चाहिए हर एक एलिमेंट के पास। तो यहाँ पे अपनी सेकंड कंडीशन भी हो गई satisfy. In other words, if function f is a relation from a non empty set A to a non empty set B such that the domain of f is A. Function की डोमेन ए होना चाहिए वो सेट खुद, इसका मतलब कोई भी एलिमेंट खाली नहीं छूटना चाहिए। ये आपकी फर्स्ट कंडीशन यहाँ पे सेटिस्फाई हो रही है। And two no two distinct ordered pair in F have the same first element. ये इसका मतलब क्या हुआ, जैसे वन कॉमा ए ले लो आप एक ऑर्डर्ड पेयर और एक ordered pair one comma B ले लो, ठीक है, ये डिस्टिंक्ट ऑर्डर्ड पेयर है, हाँ है। No no two distinct ordered pair in F have the same first element, लेकिन यहाँ पे सेम फर्स्ट एलिमेंट आ रहा है, इसमें वन आ रहा है, इसमें वन। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वन की इमेज आपकी ए बी है और वन की इमेज बी भी है, तो इस तरह का नहीं होना चाहिए कंडीशन, ठीक है, वही कह रहा है। तो ये आपकी वही सेकंड कंडीशन, ठीक है, वही लिखा। If f is a function from A to B and a comma b belongs to f, मान लो f एक फंक्शन है, सेट ए से बी में एक f function है और कोई a comma b element है इस फंक्शन के अंदर है, बिलोंग्स टू f, ठीक है, then इसका मतलब क्या होता है, अगर हम a पर फंक्शन अप्लाई करें, जैसे मैंने आपको बताया था फंक्शन एक मशीन होती है, फंक्शन एक मशीन होती है जो कुछ इनपुट लेती है और कुछ आउटपुट देती है। अब मशीन का नाम f है, ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, अगर मैं f को a दूंगा, इस a comma b में अगर a दूंगा तो ये मुझे b देगा बदले में। इसका मतलब वही है f ऑफ a, अगर मैं a दे रहा हूँ इनपुट में फंक्शन f को तो वो मुझे आंसर दे रहा है b, ठीक है, इस तरह से हम इसको डिनोट करते हैं। ओके, और ये आपको क्लियर है, ये जो b होती है आपकी वो आपकी होती है इमेज, ये आपकी होती है इमेज और ए होती है आपकी प्री इमेज। यहाँ पे लिखा है B is called the image and A is called pre image. ठीक है, तो ये फंक्शंस का और डेफिनेशन के हेल्प से मैंने आपको बेसिकली कर दिया। I hope अब आपको क्वेश्चन बहुत ही ईजी लगेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक example number tenth NCERT book का है। Let N be the set of natural numbers and the relation R be defined on N such that R is equal to x comma y such that y is equal to 2x। यहाँ पे x comma y आपके n नेचुरल नंबर्स हैं, तो हमको निकालना है डोमेन, कोडोमेन और रेंज ऑफ R। ठीक है, तो यहाँ तक देखिए, यहाँ तक ये क्वेश्चन पहले जैसे क्वेश्चन जैसा ही है जो हम Relation में सॉल्व करते थे। आपका एक n दे रखा है आपको नेचुरल नंबर का सेट और Relation R दे रखी है जो कि आपकी इस तरह डिफाइन है। किस तरह डिफाइन है, जिसमें ऑर्डर पेयर आएंगे x comma y such that जो आपका y होगा वो x के डबल होगा। ठीक है, और जो x और y जो नंबर है वो आपके नेचुरल नंबर वाले सेट से ही आएंगे। ठीक है, ओके, अब इसकी निकालो डोमेन, कोडोमेन और रेंज। ओके, निकालें, निकालते हैं। अगर मैं x को वन लूँ तो y to आ रहा है, x को अगर टू लूँ तो y four आ रहा है। तो R में क्या क्या आएगा, अगर मैं रोस्टर फॉर्म में लिखूँ R को तो आएगा इसमें नेचुरल नंबर x अगर वन लेता हूँ तो y कितना आएगा, टू, डबल। ठीक है, x अगर टू लेता हूँ तो y कितना आएगा, फोर। x अगर थ्री लेता हूँ तो y कितना आएगा, सिक्स। ठीक है, x अगर फोर लेता हूँ तो y कितना आएगा, एट, एंड सो ऑन। ये इनफाइनाइट सेट बन जाएगा आपका। इनफाइनाइट सेट क्यों बन जाएगा इनफाइनाइट सेट, क्योंकि नेचुरल नंबर का सेट है, वन टू थ्री फोर आगे फाइव भी आएगा, अप टू इनफाइनाइट बहुत सारे नंबर आएंगे, और जो फर्स्ट नंबर है उसका डबल सेकंड नंबर है यहाँ पे। ठीक है, अब मैंने आपको पहले भी बता चुका था, जब आप एक बार डोमेन रोस्टर फॉर्म में लिख लेते हो Relation को तो उसकी डोमेन निकालना बहुत ही ईजी हो जाता है आपके लिए। ठीक है, डोमेन क्या होती है उसकी, जो भी आपकी एक्स की वैल्यू होती है, यहाँ पे वन टू इन सब का सेट वन टू थ्री फोर, आगे फाइव भी आएगा, सिक्स आएगा, तो आपकी डोमेन आती है। डोमेन में आपका सब कुछ आ जाएगा, one two three four dot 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 dot, तो ये आपका नेचुरल नंबर का सेट है, तो डोमेन आपकी हो जाएगी क्या, एन। ठीक है, रेंज, रेंज में क्या आता है, रेंज में आपकी सारी, अ, y की वैल्यू आएंगी, यहाँ पे टू आ जाएगा, फोर आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, क्या क्या आएगा, टू आ जाएगा, फोर आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, एट आ जाएगा, एंड सो ऑन। ये भी आपका क्या है, इनफाइनाइट सेट है। ये क्या है, set of natural numbers, set of even natural numbers. ये क्या है, even natural number, set of even positive number कह लो, इवन पॉजिटिव नंबर। ठीक है, ये आपका क्या हो गया, ये आपका है नेचुरल नंबर।
सेट ऑफ नेचुरल नंबर, ठीक है। डोमेन आपकी सेट ऑफ नेचुरल नंबर हो गई और रेंज आपकी set of even positive number हो गई, ठीक है। यहाँ तक हम देख चुके थे क्वेश्चन कई सारे। अब मेन क्वेश्चन आता है, is this relation a function, क्या ये Relation फंक्शन है? तो फंक्शन की दो प्रॉपर्टी मैंने बताई। पहली प्रॉपर्टी, हर एक एलिमेंट की इमेज होनी चाहिए और वो इमेज यूनिक होनी चाहिए। ये दूसरी दोनों प्रॉपर्टी को कंबाइन कर दिया। पहली प्रॉपर्टी थी कि जो लेफ्ट वाला सेट ए है उसमें एक भी एलिमेंट खाली नहीं बचना चाहिए। खाली नहीं बचने का मतलब है वो किसी न किसी एलिमेंट से मैप होना चाहिए, राइट। और सेकंड प्रॉपर्टी आपकी थी, अगर किसी एलिमेंट की इमेज है तो वो इमेज यूनिक होनी चाहिए, ठीक है। देखते हैं यहाँ पे क्या हो रहा है, डायग्राम बना के दिखा देता हूँ आपको। Relation आर क्या है, ऑन एन डिफाइन है, नेचुरल नंबर पर Relation है। यहाँ पे सेट ए और बी नहीं है आपके, आपके सेट एन है, लेफ्ट वाला सेट भी आपका एन है और राइट वाला सेट भी आपका एन है यहाँ पे, ठीक है। तो ऐसा आपको ध्यान रखना है। अगर Relation ऑन एन लिखा है इसका मतलब दोनों सेट आपके एन है, ठीक है। तो यहाँ पे one two three four dot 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 dot, यहाँ पे आपका क्या आ रहा है, ये भी आपका एन है, तो one two three four five six seven dot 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 dot. तो वन किससे कंबाइन है आपका, टू से, टू किससे, फोर से, थ्री किससे, सिक्स से, यहाँ पे सपोज एट है, फोर किससे आपका एट से, ठीक है, ऐसे फाइव टेन से ये आपके वो हो गए। अब देखो कि ये फंक्शन है, तो सबसे फर्स्ट प्रॉपर्टी चेक करते हैं। पहली प्रॉपर्टी Relation की क्या होनी चाहिए, लेफ्ट साइड के सेट का कोई भी एलिमेंट खाली नहीं छूटना चाहिए। यहाँ पे देखिए हर एक एलिमेंट आपका Relation में कंबाइन है, वन भी मैप है, टू भी मैप है, थ्री भी मैप है, फोर भी मैप है, तो सारे मैप है। तो फर्स्ट कंडीशन तो होती है यहाँ पे सेटिस्फाई। सेकंड कंडीशन क्या होती थी, फंक्शन जिससे बनता था कि अगर कोई एलिमेंट है किसी से मैप हो रहा है तो वो उसकी यूनिक इमेज होनी चाहिए। देखो वन टू से हो रहा है, क्या वन किसी और से हो रहा है क्या? नहीं हो रहा ना, सिर्फ टू से हो रहा है। टू फोर से मैप हो रहा है, टू किसी और से हो रहा है क्या? नहीं हो रहा। थ्री सिक्स से हो रहा है, थ्री किसी और से नहीं हो रहा। तो हाँ, ये कंडीशन भी सेटिस्फाई है। किसी भी एलिमेंट की दो इमेज नहीं है यहाँ पे, देखो सबकी एक एक इमेज ही है, वन की टू है, टू की फोर है, तो ये भी सेटिस्फाई है। तो यस, हम कह सकते हैं yes it is a function, ठीक है। क्यों है फंक्शन? क्योंकि हर एक एलिमेंट के पास एक इमेज है और सिर्फ वो यूनिक है और उनके पास कोई और इमेज नहीं है, ठीक है। अ, एक और एग्जाम्पल नंबर इलेवन देखते हैं। Examine each of the following relations given below and state in each case giving reasons whether it is a function और नॉट। तो ये Relation दे रखी है हमें तीन और हमको बताना है क्या ये फंक्शन है या नहीं है, ठीक है। तो वैसे तो हम डायरेक्टली कर सकते हैं, लेकिन आपको मैं एरो डायग्राम बना के दिखाता हूँ जिससे क्लियर हो जाए। तो यहाँ पे देख डोमेन में क्या आएगा, टू थ्री फोर आएगा आपका, टू थ्री फोर, ये आपका आ गया डोमेन में, ठीक। और राइट साइड में क्या आएगा, वन वन टू, वन और टू, ठीक है। अब देखो टू वन से मैच है आपका, थ्री वन से मैच है और फोर टू से मैच है, ठीक है। बताओ ये फंक्शन है या नहीं है। लेफ्ट साइड का कोई भी एलिमेंट खाली नहीं छूट रहा और सबकी इमेज यूनिक है। टू की वन है और कोई नहीं है टू की, थ्री की वन है और फोर की टू है, ठीक है। सबकी एक एक इमेज ही है, तो ये आपका फंक्शन है। Yes it is a function. Second देखते हैं, two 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 four three three four four. यहाँ से समझ आ रहा है कि टू की इमेज टू है और टू की इमेज फोर है। यहाँ पे टू की दो इमेज है, अगर इसको मैं बनाऊँ तो कैसा बनेगा, ये टू की इमेज एक तो हो जाएगी फोर ये, और टू की इमेज टू भी है टू, तो इस कंडीशन से ये टू की हमारे पास दो इमेज है, यूनिक इमेज वाली प्रॉपर्टी फेल हो रही है, तो ये फंक्शन नहीं है। थर्ड वाला एग्जांपल देखते हैं, इसमें देखा one two two three three four four five five six six seven, तो मैं लिख देता हूँ one two three four five six, ठीक है। ये लेफ्ट साइड की डोमेन मैंने बना ली और यहाँ पे two three four five six seven, ठीक है। और मैचिंग किस हिसाब से है, यहाँ पे अपने से एक ज़्यादा, वन टू के साथ मैप है, टू थ्री के साथ है, थ्री फोर के साथ है, फोर फाइव के साथ है, फाइव सिक्स के साथ है और सिक्स सेवन के साथ है। देखो यहाँ पे लेफ्ट साइड में एक भी एलिमेंट खाली नहीं छूट रहा, ठीक है। तो पहली प्रॉपर्टी तो यहाँ पे होती है सेटिस्फाइड, और दूसरी प्रॉपर्टी हर एक एलिमेंट की सिर्फ यूनिक इमेज होनी चाहिए, वन की इमेज टू है और कोई सी इमेज नहीं है। सिमिलरली सारे एलिमेंट्स की यूनिक इमेज है, यहाँ पे किसी की भी दो डुप्लीकेट इमेज नहीं है, तो ये तो हम कह सकते हैं yes it is a function, ठीक है। तो यार आपको आई होप समझ आया होगा फंक्शन क्या होता है, है ना। Relation, सिर्फ बात जो याद रखनी है आपको, दो प्रॉपर्टी याद रखनी है। पहली, लेफ्ट साइड के सेट में कोई एलिमेंट खाली नहीं छूटना चाहिए, और दूसरी बात, हर एक एलिमेंट की यूनिक इमेज होनी चाहिए, उसकी दो इमेज नहीं होनी चाहिए, सिर्फ एक ही होनी चाहिए और होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि हो ही ना, ठीक है। तो वो होता है फंक्शन, ठीक है। तो यार कोई डाउट होता है तो आप कमेंट में पूछिए, और आपको ये video अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, और ऐसे वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं जल्दी अगली वीडियोस में। Thank you for watching this video, bye.